स्वागत है आपका Teachtoeach में और आज हम जानते हैं कि आज का हमारा सीक्वल का प्रश्न कितना अच्छा है। तो बिना टाइम वेस्टिंग में आपको ले चलता हूं अपनी शीट पे। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, हमारा प्रश्न है write a query so that last available name can be copied to last consecutive null value. अब इसके लिए मैं सबसे पहले आपको अपना डेटा दिखाता हूं, उसके बाद समझाता हूं कि असल में इस प्रश्न का मतलब क्या है, जो कि आपको पता है, लेकिन इस प्रश्न को पढ़ के आपको लग रहा है न जाने ये क्या है। मैं लिखता हूं सेलेक्ट स्टार फ्रॉम डेटा, ये मेरी टेबल का नाम है। ठीक है, यहाँ पे तीन कॉलम है, नंबर, नेम और डेट। नंबर, डेट बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगर आप नेम देखेंगे तो वहां पे आपको नाम के बाद कुछ नल वैल्यूज दिख रही हैं। ठीक है, अब मैं प्रश्न पढ़ता हूं और फिर आपको समझाता हूं कि ये वही है जो आपको ऑलरेडी पता है। Write a query so that last available name can be copied to the last consecutive null value. इसका मतलब ये है कि आप एक ऐसी क्वेरी लिखिए जिससे लास्ट अवेलेबल नेम कॉपी हो जाए लास्ट कंसेक्यूटिव नल वैल्यू तक। यानी कि अगर आप यहाँ पे आशीष देख रहे हैं तो उसके नीचे जो नल आ रहा है उसमें वही नाम पेस्ट हो जाए। ठीक है, ये लास्ट अवेलेबल नेम था। अब इस नल वैल्यू की बात करें तो इसमें अवेलेबल नेम क्या है लास्ट, रमन। तो रमन इन तीनों में प्रिंट हो जाए। ठीक है, यानी कि एक में तो है और दो में हो जाए। इसी तरीके से जो अक्षय है वो अपनी लास्ट नल वैल्यू तक पेस्ट हो जाए। अगर यही चीज मैं आपको एक्सेल में करने के लिए बोलूं तो आपको एकदम माइंड में क्लिक होगा कि ये तो फिल डाउन टाइप कुछ है, तो इसको आप एक सेकंड में कर सकते हैं F5 में जाके या फिल डाउन करके। लेकिन अगर हम सीक्वल में इसे करना चाहेंगे तो वो कैसे कर सकते हैं, वो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है। तो चलिए लिखते हैं अपने आज की क्वेरी, इस फिल डाउन को सीक्वल में किस तरीके से करते हैं। देखिए, ये हमने एक नॉर्मल क्वेरी यहाँ पे लिख दी थी। यहाँ पे हम दो चीजें यूज करेंगे। तो सबसे पहले क्या है कि हम यहाँ पे काउंट देके एक नया कॉलम क्रिएट करेंगे जो हमारा नया ग्रुप आईडी होगा, उस कॉलम का नाम। तो उसको हम नॉर्मली काउंट नहीं करेंगे, किस तरीके से काउंट करेंगे वो क्लॉज आपको देखना है इस क्वेरी में। तो मैं स्टार के बाद कॉमा देता हूं, एंटर करता हूं। यहां पे मैं लिखता हूं काउंट। अब काउंट मेरे को क्या कराना है, नेम कॉलम, क्योंकि सब कुछ हमें यहाँ पे नेम वाले कॉलम पे ही करना है, तो बेस हमारा यही रहेगा। अब मैं काउंट अगर इसे नॉर्मली करूं तो ये जो आउटपुट देगा वो हमें नहीं चाहिए, हमें थोड़ा अलग आउटपुट चाहिए। यहाँ पे मैं चाहता हूं कि अगर यहाँ पे आशीष है और उसका काउंट वन है तो उसके आगे की जो नल वैल्यू है उस पर भी वही काउंट आए, और उसके बाद अगर कोई करेक्ट नेम है, जैसे कि रमन, उसके बाद करेक्ट नेम आ रहा है तो वो टू दे, मतलब कि ये नल वैल्यू काउंट ना हो और नल वैल्यू में वही काउंट आए जो उसके अपर वैल्यू का है। तो मैं यहाँ इसमें ओवर क्लॉज यूज करने वाला हूं। ठीक है, पार्टीशन मुझे नहीं चाहिए तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली ऑर्डर बाय यूज कर रहा हूं डेट कॉलम पे। ठीक है, कि डेट कॉलम से शॉर्ट हो जाए और काउंट देता रहे। तो मैं इसे रन करता हूं। मैंने इसे रन करा तो अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि आशीष का इसने वन काउंट दिया है, उसके बाद जो नल वैल्यू है वहां पे वन ही दिया है, क्योंकि नल वैल्यू अपने आप में कोई वैल्यू नहीं है, तो ऊपर वाला इसने यहाँ पे भी रिपीट करा है। थर्ड अगर आप देखेंगे रमन वाले को, तो रमन वैसे तो थर्ड है, लेकिन एक्चुअल में अगर देखें तो करेक्ट वैल्यू सेकंड नंबर की है, तो इसने सेकंड काउंट दिया है, और जो उसके बाद के जितने भी नल है वो रिपीट कर रहे हैं सेम काउंट। इसी तरीके से थ्री फोर्थ भी है। यहाँ पे मैं एक इसका एलियास बना देता हूँ ग्रुप आईडी से, ठीक है, और इसे फिर रन करता हूँ तो ये ग्रुप आईडी से आ गया है। अब देखिए आधे से ज़्यादा हमने चीज़ कर दी है। अब बस हमारा काम ये है कि कैसे हम पहले नेम को इस ग्रुप से निकाल लें, ठीक है। हम जिस तरीके से सॉल्व करना चाह रहे थे वो यही था कि हम एक ग्रुप बनाए पहली करेक्ट वैल्यू का और उसके बाद की जितने भी नल वैल्यू का है। आप यहाँ देख रहे हैं एक ग्रुप यहाँ बना है, यहाँ पे ग्रुप बन गया और यहाँ पे फिर तीसरा ग्रुप बना, फिर एक चौथा ग्रुप। फोर्थ वाले के लिए कोई नल वैल्यू नहीं है, लेकिन यहाँ जो ऊपर हमें करना था वो हम आधे से ज्यादा कर चुके हैं। अब सेकंड चीज हमें क्या करनी है, कैसे करनी है, उससे पहले मैं इसका एक cte बना देता हूँ, ठीक है। ये मैंने डाल दिया cte में। अब cte में हमने इसे डाल दिया, अब इसमें से हम एक आउटपुट निकालेंगे। तो हम लिख रहे हैं यहाँ पे सेलेक्ट फ्रॉम cte, क्योंकि अब हमारा टेबल का नाम है cte। अब इसके बीच में हमें अपनी क्वेरी का मेन फंक्शन लिखना है। अब देखिए अगर हम हर ग्रुप में से नेम कॉलम का पहला कॉलम निकाल लें और उसी को आगे की नल वैल्यू में पेस्ट कराएं तो हमारा काम हो जाएगा। पहली वैल्यू को निकालने के लिए सीक्वल में एक बहुत ही अच्छा फंक्शन है जिसका नाम है फर्स्ट वैल्यू, ठीक है। ये फर्स्ट वैल्यू क्या करता है, एक सेट में से पहली वैल्यू निकालता है और उसे पेस्ट करता है उस पूरे ग्रुप के लिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अगर मैं आशीष निकाल लूं, यहाँ पे मैं रमन निकाल लूं यानी पहला नाम, और यहाँ पे मैं अक्षय निकाल लूं और नीचे पेस्ट करा दूं तो मेरा काम हो जाता है। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, मैं लिखता हूं फर्स्ट वैल्यू, ठीक है। अब फर्स्ट वैल्यू किसकी, नेम की। हमें नेम कॉलम की फर्स्ट वैल्यू निकालनी है, लेकिन ये जो फंक्शन होता है वो ओवर क्लॉज के बिना अधूरा है, तो यहाँ पे भी हम इसे ओवर क्लॉज के साथ यूज करेंगे। तो मैं लिखता हूँ ओवर। अब यहाँ पे पार्टीशन मैं कर रहा हूँ कि किस पार्टीशन के तरीके से ये चलने वाला है, पार्टीशन बाय ग्रुप आईडी जो कि हमने बनाया था, क्योंकि ये फर्स्ट वैल्यू तो निकालेगा। अगर हम इसे कोई पार्टीशन नहीं बताएंगे ग्रुप में तो ये सिर्फ आशीष निकालेगा और सब में पेस्ट कर दे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कोई हमने पार्टीशन नहीं दिया। लेकिन अब हमने पार्टीशन दे दिया है कि ग्रुप वन अलग है, ग्रुप टू अलग है, ग्रुप थ्री अलग है और ग्रुप फोर अलग है। हर ग्रुप में एक एक करके जाएगा ये और वहां से चेक करके लाएगा फर्स्ट नेम क्या है। साथ में हम ऑर्डर बाय में दे देते हैं डेट, जो कि ऑर्डर बाय ऑलरेडी चल ही रहा है डेट का, और इसको मैं नाम दे देता हूं एज न्यू नेम, ठीक है। अब देखिए अब ये क्या कर रहा है, हर ग्रुप में से पहला नेम निकाल के देगा फर्स्ट वैल्यू फंक्शन के थ्रू, और पार्टीशन हमने यहाँ पे ग्रुप आईडी में कर दिया था और ऑर्डर बाय हमने यार डेट का ऑलरेडी हो रखा है। तो ये हमारी यहाँ पे क्वेरी हो गई है। उससे पहले यहाँ पे ये डबल ब्रैकेट है, मैं इसको हटा देता हूँ और हमें यहाँ से पुराने कॉलम यानी कि जो अवेलेबल कॉलम है वो भी निकल के आए और उसके बाद मैं इसे रन करता हूँ। अब देखिए ये हमारा पहले वाला कॉलम है नेम का और नया जो हमने बनाया है वो ये है। अब अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो जहां पे भी नल वैल्यू है, देखिए जहां पे भी नल वैल्यू है वहां पे उसके ऊपर वाला नाम पेस्ट होके आ गया है। अब यहाँ पे देखिए आप, रमन में रमन रमन आ गया है, अक्षय में हर जगह अक्षय आया है। तो आपने यहाँ पे सीखा है कि फिल डाउन हम सीक्वल में कैसे करते हैं और यहाँ पे एक नया फंक्शन आपको सीखने के लिए मिला है फर्स्ट वैल्यू। अगर सच में ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।